यहां पर वरोन गादी से जो बीजेपी के उमिदवार हैं हेमराज जी बताए कि कितना कड़ा मुकाबला मानते हैं जिस तरह से आज हमारे पीली भीत की जनता जो पिछले 30 सालों से यहां के बुजूर्ग, नौजबान, यूबा, सब लोग आता हैं बहने, सब न देख रहे थे कि हमारा इस्थानी सांसद हो, हमारे जिली का सांसद हो और ऐसा सांसद ना हो जो एक महीने के छुट्टी लेकर आए और बस जीत जाए तो केबल स्वागत कराने के लिए आए जनता इन सारे चीज़ों को समझ चुकी है, ऐसे जूटे बादे करने वाले और बिना काम बारे लोगों को इस बार जनता बाहर का रास्ता दिखाना चाहती है और अपना सांसद बनाना चाहती है आप मानते हैं कि बरुण गादी ये बाहरी हैं? देखे निश्य तोर पे मैं अपना बोड डाल के आया हूँ अब अगर बरुण गादी ने कहीं बोड डाला हूँ अपना तो बताएं कहां पर बोड डाला है उनका यहां बोड नहीं है, उनका यहां घर नहीं है, उनका परवार इस्टर में नाम नहीं है ये बाहरी लोग के बाहर राजनीत करने को आए हैं लेकिन जनता ये जान चुकी है कि इन्होंने अपने नाम का अपने पद, अपने कद, अपनी हैसियत का इस्तेमाल पीलीवीद के भलाई के लिए नहीं किया इसलिए इन जो है बिना काम वालों को बाहर का रास्ता दिखाएं जनता आतूर है क्योंकि वरुन गादी और अमेरिका गादी यानि कि उनके परिवार का इस सीट से करीब तीन दश्कों से नाता है तो आप मानते हैं कि टफ होगा आपके लिए दिखिए जो जिस तरह से नोंने पीली भीत को अपना घर बता या अपना परिवार बता है तो बताएं ना परिवार उनका है कहां पर